आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, the question is, दो वोल्ट voltmeter है A और B, okay, use to measure a voltage across a resistance. एक रेजिस्टेंस के अक्रॉस voltage मेजर करने के लिए यूज होते हैं। सेवरल रीडिंग्स लिए गए और रिप्रेजेंट किया गया इस ग्राफ को। VT जो है वो ट्रू वैल्यू है voltage की बीइंग मेजर्ड, मतलब कि असल वैल्यू ये मेजर करनी चाहिए, लेकिन नंबर ऑफ रीडिंग्स ज़्यादातर कुछ और ही रीड कर रही थी। लेकिन देखिए इसमें क्या हो रहा है आगे। Which of the following statement is are correct. अब स्टेटमेंट हमें देखना होगा। इसमें ऐसा है कि voltmeter A के बारे में कह रहा है कि प्रिसाइज है ज़्यादा, एक्यूरेट ज़्यादा है, कुछ इस तरह की चीज़ें दे रखी हैं और हमें ये दो ग्राफ दे रखा है। देखो ऐसा है कि हम प्रिसाइज का पहले मीनिंग समझ लेते हैं, प्रिसाइज क्या होता है और एक्यूरेट क्या होता है। ओके, उसके बाद हम लोग ग्राफ की तरफ ध्यान देंगे। देखिए प्रिसाइज जब कहते हैं ना, इसका मतलब ये होता है कि मान लो आपको तीर का निशाना लगाना है सेंटर पे, ओके, लेकिन आप तीर से दूर निशाना लगा रहे हो, मतलब दूर मतलब आपका ट्राई है, इम्पैक्ट है, अटेम्प्ट कर रहे हो, ये आपका अटेम्प्ट जो है वो दूर जा रहा है लेकिन एक दूसरे के बहुत नज़दीक है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा कि बहुत ज़्यादा प्रिसाइज है, मोर प्रिसाइज, प्रिसाइज। ओके, अब देखते हैं एक्यूरेट मतलब क्या होता है। देखो एक्यूरेसी जब कहते हैं कि आपके काम में ज़्यादा एक्यूरेसी है, तो इसको इससे समझ सकते हो कि आपका ये जो है सेंटर, ये आपका लक्ष्य था और आपका अटेम्प्ट जो है वो इसी के आसपास रहा है। ओके, तो ये जो आपके अटेम्प्ट है ना, वो अगर आपके लक्ष्य के आसपास रहते हैं तो आपको मोर एक्यूरेट कहा जाएगा। ओके, मोर एक्यूरेट कहा जाएगा। चलिए अब देखते हैं ग्राफ को। ग्राफ में देखिए ऐसा है कि हमारा लक्ष्य ये है VT, मतलब ट्रू वैल्यू मेजर करना, लेकिन हम लोग इसमें जो ज़्यादा अटेम्प्ट कर रहे हैं, नंबर ऑफ रीडिंग्स जो ले रहे हैं, वो इस ए में देखें तो वो हमारी ट्रू वैल्यू से थोड़ी दूर पे है, जबकि हमारी ट्रू वैल्यू यहाँ है और ट्रू वैल्यू यहाँ है, इन दोनों के बीच की गैप जो है बहुत कम है बी में, और जबकि इसमें क्या है, गैप ज़्यादा है। तो ये कुछ इस तरह का मतलब हाल हुआ कि इसमें भी प्रिसीजन ज़्यादा है, ठीक है, प्रिसीजन ज़्यादा है लेकिन एक्यूरेसी कम है। और इसकी बात करें बी की, तो इसमें क्या है, एक्यूरेसी ज़्यादा है, प्रिसीजन कम है। तो यहाँ से एक स्टेटमेंट लिख सकते हैं कि A is more precise, okay, precise तो ज़्यादा है, प्रिसाइज but less accurate, accurate. Okay, अब देखते हैं option. Voltmeter A is more precise, हाँ more precise but less accurate than voltmeter B, हाँ लेस एक्यूरेट है किससे, बी से। ओके, तो ऑप्शन ए तो होगा करेक्ट। बी में देखिए voltmeter A is less precise, नहीं ऐसा बात नहीं है, ये ज़्यादा प्रिसाइज है, लेस प्रिसाइज नहीं, गलत है। Voltmeter A is more precise, हाँ ये बात तो सही है, मोर प्रिसाइज है, as well as more accurate than the voltmeter, नहीं ये स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ये तो ज़्यादा एक्यूरेट बी है ना। Okay, voltmeter A is less precise as well as less accurate than voltmeter B, कह रहा है कि ए जो है लेस प्रिसाइज है, ये तो यही गलत हो गया। ओके, तो ये स्टेटमेंट जो है इसमें कौन सा करेक्ट ऑप्शन रहा, तो option A is correct option. Okay, इस ग्राफ और इस एग्जाम्पल से हम समझ सकते हैं। Okay, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।